नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का study 99 percent YouTube channel पर। दोस्तों, इस video में हम लोग दशमलव का जोड़, घटाना, गुणा और भाग सीखेंगे बहुत ही आसान तरीके से। अगर दोस्तों आपको एकदम अच्छे से समझ में आ जाए तब आप video को लाइक कर दीजिएगा, जिससे मुझे पता चल जाए कि इतने लोगों को video एकदम अच्छी लगी है और उन लोगों को समझ में आ गया है। तो चलिए हम लोग पहले क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। देखिए, पहला जोड़ है आपका, यहाँ पर लिखा गया है छः दो दशमलव एक तीन प्लस सात दशमलव एक तीन, ठीक है, यानी कि बासठ दशमलव तेरह में आपको जोड़ना है सात दशमलव तेरह को। तो कैसे जोड़ेंगे, तो इसको देखिए, सबसे पहले आप इसको लिखेंगे बासठ दशमलव तेरह को, ठीक है, इस वाली संख्या को। अब क्या करेंगे, उसमें जोड़ना है आपको सात दशमलव एक तीन को। तो देखिए कैसे लिखा जाता है। देखिए आपको क्या करना है, दशमलव के नीचे दशमलव को लिखना है, ठीक है। इसमें भी दशमलव है और इसमें भी दशमलव है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, दशमलव के नीचे दशमलव को लिखना है। तो देखिए यहाँ पर क्या है, सात दशमलव एक तीन। तो आप क्या करेंगे, यहाँ से लिखेंगे तभी तो आएगा, सात लिखेंगे, फिर यहाँ पर क्या है दशमलव, तो यहाँ पर दशमलव लिख देंगे। फिर यहाँ, यहाँ उसके बाद क्या था एक तीन, तो यहाँ पर लिख देंगे एक तीन। अब क्या करेंगे, इसको जोड़ देंगे, ठीक है। अब इसको जोड़ते हैं हम लोग। देखिए यहाँ पर क्या होगा, तीन प्लस तीन, यानी तीन में तीन को जोड़ेंगे तो हो जाएगा आपका छः, तो यहाँ पर लिख देंगे छः। फिर एक को एक में जोड़ना है तो एक एक हो जाएगा दो, यहाँ पर लिख देंगे दो। अब देखिए यहाँ पर क्या है, दो और यहाँ पर सात, सात और दो जोड़ देंगे तो हो जाएगा सात दो नौ, यहाँ पर लिख देंगे नौ। फिर यहाँ पर क्या है छः, तो छः को यहाँ पर नीचे लिख देंगे, ठीक है। छः के नीचे कुछ भी नहीं है तो यहाँ पर छः लिख देंगे। अब क्या होगा, देखिए यहाँ पर दशमलव के नीचे एकदम दशमलव लगा देंगे, ठीक है। दशमलव के सीध में यहाँ पर दशमलव लगा देंगे, ठीक है। आपका आंसर आ गया उनहत्तर दशमलव दो छः, ये आपका आंसर हो जाएगा। अब हम लोग देखते हैं दशमलव का घटाना। देखिए दूसरा का क्वेश्चन है आपका पाँच सौ बयालीस दशमलव नौ में से घटाना है आपको चौबीस दशमलव छः। तो आप इसको हम लोग घटाते हैं, ठीक है। सबसे पहले इसको लिखेंगे पाँच सौ बयालीस दशमलव नौ को, यहाँ पर लिखते हैं हम पाँच सौ बयालीस दशमलव नौ। अब आपको क्या करना है, इसको लिखना है चौबीस दशमलव छः को। तो आप याद रखिएगा, हमेशा ख्याल रखिएगा कि दशमलव के नीचे दशमलव को लिखना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए क्या है, दशमलव के उधर क्या है छः, तो यहाँ पर हम लोग दशमलव लिख लेते हैं। फिर दशमलव के इधर क्या है, दशमलव की इधर दाहिनी साइड यहाँ पर छः है तो यहाँ पर छः लिख लेंगे। फिर देखिए दशमलव के बाईं साइड क्या है, दो और चार, तो यहाँ पर लिखेंगे आप दो और चार, अब घटा लेंगे, ठीक है।
यहाँ पर देखिए नौ में से छः आपका घटाएंगे तो नौ में से छः जाएगा, बचेगा आपका तीन, तो यहाँ पर हो जाएगा तीन। अब देखिए यहाँ पर है दो, यहाँ पर है चार, तो दो में से चार नहीं जाएगा तो ये इसको हासिल दे देगा चार, चार दो को हासिल देगा तो ये हो जाएगा बारह, बारह में से चार जाएगा बचेगा आठ। अब देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, एक हासिल दे चुका है तो एक कम हो जाएगा, एक कम हो जाएगा तो ये हो जाएगा तीन, तीन में से दो जाएगा एक, और यहाँ पर पाँच है तो यहाँ पर पाँच उतार लेंगे, ठीक है। अब क्या करेंगे, दशमलव के सीध में नीचे यहाँ पर दशमलव लगा देंगे, ठीक है। आपका आंसर कितना हो जाएगा, पाँच सौ अट्ठारह दशमलव तीन, ठीक है। अब हम लोग तीसर के क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। देखिए तीसर का क्वेश्चन है आपका दशमलव का गुणा क्या है, सवाल दिया गया है चौवन दशमलव तीन एक गुणते दो दशमलव तीन। तो सबसे पहले हम लोग इसको लिखेंगे चौवन दशमलव तीन एक और इसमें गुणा कराना है किसका, दो दशमलव तीन को, तो उसको नीचे लिख लेंगे, ठीक है, दो दशमलव तीन इस तरह लिखेंगे, ठीक है। इसमें हम लोग गुणा कराते हैं, ध्यान से समझिएगा आप लोग, बहुत ही आसान है, ठीक है। देखिए तीन का एक में गुणा कराएंगे, तीन एक कम तीन, तो यहाँ पर लिख लेंगे तीन। फिर तीन का तीन में गुणा कराएंगे तो हो जाएगा तीन तरीके नौ, यहाँ पर लिखेंगे नौ। फिर इस तीन का चार में गुणा कराएंगे तो हो जाएगा तीन चौको बारह, यहाँ पर लिखेंगे बारह को दो, हासिल बचेगा आपका एक। फिर तीन पचे पंद्रह और हासिल एक सोलह, यहाँ पर लिख देंगे सोलह पूरा पूरा, ठीक है। अब क्या करेंगे हम लोग, इस दो से गुणा कराना शुरू करेंगे। दो से एक में गुणा कराएंगे तो हो जाएगा दो एक कम दो, तो यहाँ पर लिखेंगे दो, इधर से एक अंक छोड़कर, ठीक है। यहाँ पर एक अंक लिख सकते हैं आप, लेकिन यहाँ पर नहीं लिखेंगे, यहाँ पर छोड़कर लिखेंगे यहाँ से। फिर इस दो का तीन में गुणा कराएंगे तो हो जाएगा दो तिहाई छः, तो यहाँ पर लिखेंगे छः। फिर इस दो का चार में गुणा कराएंगे तो हो जाएगा दो चौको आठ, तो यहाँ पर लिख देंगे आठ। फिर दो पचे दस, तो यहाँ पर लिखेंगे दस, ठीक है। अब क्या करेंगे, इसको हम लोग जोड़ लेंगे। ध्यान से एकदम समझिए, बहुत ही आसान होता है ये सब। देखिए यहाँ पर तीन है, यहाँ पर कुछ भी नहीं है, तो तीन में कुछ भी नहीं जोड़ेंगे तो क्या बचेगा, तीन। फिर यहाँ पर देखिए नौ है, यहाँ पर दो है, तो नौ दो हो जाएगा ग्यारह, तो ग्यारह को लिखेंगे एक और हासिल बचेगा आपका एक। फिर इस छः और दो को जोड़ेंगे तो हो जाएगा छः और दो आठ, और आठ में हासिल एक जोड़ेंगे तो हो जाएगा नौ, यहाँ पर लिख देंगे नौ। फिर इसको जोड़िए आठ और छः को, आठ में छः जोड़ेंगे तो हो जाएगा आठ छः चौदह, चौदह को चार हासिल एक। फिर देखिए यहाँ पर एक है, यहाँ पर जीरो है, तो एक में जीरो जोड़ेंगे तो एक होगा, फिर हासिल एक जोड़ देंगे तो हो जाएगा कितना, दो, और यहाँ पर एक है तो एक ही रहेगा। अब क्या करेंगे, ध्यान से देखिए, अब आपको क्या करना है, दशमलव लगाना है। दशमलव कैसे लगता है, दशमलव के गुणा में, तो देखिए यहाँ पर दशमलव हम लोग गिनेंगे।
एक दो दो अंक के बाद यहाँ पर दशमलव है, एक दो अंक के बाद यहाँ पर दशमलव है, वही बात समझिए ध्यान से, एक दो अंक के बाद दशमलव है और यहाँ पर नीचे में एक अंक के बाद, एक अंक के बाद नीचे है और दो अंक के बाद ऊपर है, तो इस सभी अंकों को जोड़ लेंगे हम लोग। एक दो अंक के बाद दशमलव और यहाँ पर एक अंक के बाद, यानी दो और एक, तीन अंक के बाद दशमलव है। तो हम लोग क्या करेंगे, इधर से गिनेंगे एक दो तीन, तीन अंक के बाद यहाँ पर दशमलव लगा देंगे, ठीक है। ये हो गया आपका एक सौ चौबीस दशमलव नौ एक तीन, ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब हम लोग चौथे क्वेश्चन को देखते हैं। देखिए चौथा क्वेश्चन है आपका छः दशमलव दो पाँच भागे दो दशमलव पाँच, ठीक है। तो इसको हम लोग सॉल्व करते हैं। यहाँ पर लिखेंगे छः दशमलव दो पाँच भाग देना है इसमें आपको दो दशमलव पाँच से, ठीक है। तो यहाँ पर लिख देंगे दो दशमलव पाँच। अब क्या होगा, देखिए इस चौथे क्वेश्चन चौथे क्वेश्चन को समझिए। छः दशमलव दो पाँच में आपको भाग देना है दो दो दशमलव पाँच से, तो इस तरह भी तो लिख सकते हैं इसको, आप चाहते तो इस तरह भी लिख सकते थे छः दशमलव दो पाँच भागे इस तरह दो दशमलव पाँच, बातें एक ही है, ठीक है। आप इस तरह लिखिए या इस तरह लिखिए, बात एक ही है, ठीक है। हम लोग इसी तरह लगा देंगे, बहुत आसान हो जाएगा। कैसे, देखिए यहाँ पर एक दो अंक के बाद दशमलव है और नीचे एक अंक के बाद दशमलव है, तो हम लोग को क्या करना है, दशमलव को ख़त्म कर देना है, ठीक है। दशमलव कैसे ख़त्म करेंगे, तो सबसे पहले आपको ऊपर का दशमलव ख़त्म करना बहुत ज़रूरी है। क्यों, देखिए यहाँ पर एक दो अंक के बाद दशमलव है, तो हम लोग क्या करेंगे, दशमलव कैसे ख़त्म होगा इस बात को समझिए। एक दो अंक के बाद दशमलव है तो हम लोग क्या करेंगे, नीचे एक मतलब एक पर दो ठो जीरो लिखकर गुणा करा देंगे। नीचे में यहाँ पर एक पर गुणा कराएंगे एक पर दो ठो जीरो से, तो इसमें कितना हो जाएगा, देखिए इसमें का दशमलव आराम से हट जाएगा। इसमें भी सौ का गुणा कराएंगे, ऊपर भी सौ का गुणा करा देंगे। क्यों सौ का गुणा करा रहे हैं, क्योंकि देखिए एक दो अंक के बाद दशमलव है, इसलिए हम लोग एक पर दो ठो जीरो का रख कर गुणा करा देंगे तो ये दशमलव हट जाएगा। क्यों हट जाएगा, कैसे हट जाएगा, देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, इसको लिख लेते हैं हम लोग छः छः दशमलव दो पाँच में गुणा कराएंगे सौ का, तो ये हो जाएगा आपका, इसको काट दे रहा हूँ, ये हो जाएगा छः दो पाँच, इस पर दो ठो जीरो। अब क्या होगा, एक दो अंक के बाद दशमलव लग जाएगा, एक दो अंक के बाद दशमलव, तो एक कट जाएगा, दशमलव की इधर जीरो जीरो है तो इसका क्या मतलब होगा, यहाँ पर समझिए, नहीं दिखाई दे रहा था आपको। यहाँ पर देखिए कितना हो जाएगा 625 और इस पर दो ठो जीरो, तो एक दो अंक के बाद दशमलव लगा देंगे हम लोग, तो इधर का कोई मतलब नहीं है, ये हो जाएगा 625 बट्टा में। नीचे का देखिए यहाँ पर कितना है, पच्चीस, दो दशमलव पाँच में गुणा कराना है सौ का, तो इसको इस तरह लिख सकते हैं दो पाँच फिर दो ठो जीरो, और यहाँ पर देखिए एक अंक के बाद दशमलव है तो एक अंक के बाद दशमलव यहाँ पर लग जाएगा, ठीक है। दशमलव की इधर जीरो है तो इसका कोई मतलब नहीं, ठीक है। ये हो जाएगा 625, ये हो जाएगा 250। इसको समझिए यहाँ पर आप एकदम आसान समझिए भाषा में समझिए। देखिए 625 अब बट्टा के नीचे दो सौ पचास, इसको हम लोग काट देंगे, काट लेंगे, ठीक है। कैसे काटेंगे, ये पच्चीस से कट जाएगा, बहुत ही आसान तरीके से। पच्चीस से काटेंगे, बासठ में भाग देंगे तो पच्चीस दूना पचास और इसमें का बारह बचेगा, ठीक है। बारह और ये पाँच हो जाएगा ये एक सौ पच्चीस, और पच्चीस पच्चीस होता है एक सौ पच्चीस, ठीक है। पच्चीस बार में कट जाएगा ये छः सौ पच्चीस, और पच्चीस से दो सौ पचास को काटेंगे तो पच्चीस से कम पच्चीस और एक ठो यहाँ पर जीरो बच जाएगा, ये दस बार में कट जाएगा, ठीक है। ये हो जाएगा आपका पच्चीस बटा दस, इसको हम लोग यहाँ पर लिख सकते हैं पच्चीस बटा दस। और आप एक बात समझिए, जिस देखिए ऊपर यहाँ पर लिखा गया है पच्चीस और नीचे है दस, जैसे कि नीचे एक जीरो है, एक पर एक जीरो है, तो आप इसको इस तरह लिख सकते हैं कि यहाँ पर एक जीरो है तो ऊपर आप एक अंक के बाद दशमलव लगा सकते हैं, ठीक है। इस तरह दो दशमलव पाँच ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब अगर आप चाहें तो पच्चीस में भाग भी देंगे दस से तो वही आएगा। कैसे, दस दूना बीस, यहाँ पर लिखेंगे बीस, यहाँ पर पाँच बचेगा, दो में से दो जाएगा जीरो। अब क्या करेंगे, यहाँ पर दशमलव लगाएंगे, फिर एक जीरो बढ़ाएंगे, दस पचे पचास, ठीक है, पचास यहाँ पर लिख कर काट देंगे, देखिए यहाँ पर, ठीक है। तो दोस्तों बात वही है, एक ही आंसर आएगा दो दशमलव पाँच, ठीक है। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को एकदम अच्छे से समझ में आ गया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।